Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम साइज़ तीस इंच बॉर्डर वाले ब्लाउज की कटिंग करना सिखाएँगे। तो आप हमारी वीडियो का अंत तक ज़रूर देखें। तो यहाँ पर हमने कपड़ा लिया है और ये कपड़ा हमारा बॉर्डर वाला है। एक बॉर्डर हमारा पीछे वाले पल्ले पर आएगा और दूसरा बॉर्डर हमारा बाजू पर आएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक पट्टी कटिंग कर लेते हैं बाजू के लिए। बाजू हम बाद में कटिंग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें पाँच इंच पर निशान लगाकर इस तरह से कटिंग कर लेना है। फिर हम यहाँ पर आगे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो जो कपड़े की ओपन साइड है वो हमें अपनी तरफ़ रखनी है। और यहाँ से लंबाई नापेंगे तो लंबाई हमारी बारह इंच है, दो इंच का मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर हमें चौदह इंच पर निशान लगाना है। और यहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाना है काज बटन की पट्टी के लिए। फिर हम यहाँ पर गले की चौड़ाई नापेंगे। तो गले की चौड़ाई हम यहाँ पर रखेंगे पाँच इंच। तो पाँच को आधा करेंगे तो यहाँ पर हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है। और यहाँ से गले की लंबाई साढ़े पाँच इंच रखेंगे। तो यहाँ पर भी हमें निशान लगाना है। और शोल्डर की चौड़ाई हम यहाँ पर ढाई इंच रखेंगे। तो ढाई इंच पर हमें निशान लगाना है। और आर्मोल की लंबाई हम यहाँ पर रखेंगे साढ़े पाँच इंच। तो साढ़े पाँच इंच पर हमें निशान लगाना है। और आधा इंच पर आर्मोल की गोलाई करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर हमारी सीने की चौड़ाई तीस इंच है। तो तीस को आधा करेंगे तो यहाँ पर आएगा पंद्रह इंच। फिर हम यहाँ पर पंद्रह इंच को आधा करेंगे तो यहाँ पर आएगा साढ़े सात इंच और दो इंच का मार्जिन लेंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, कमर नापेंगे। तो कमर हमारी छब्बीस इंच है तो छब्बीस इंच को आधा करेंगे तो यहाँ पर आएगा तेरह इंच। फिर हम यहाँ पर तेरह इंच को आधा करेंगे तो यहाँ पर आएगा साढ़े छः इंच और एक इंच हमें प्लेट के लिए मार्जिन लेना है तो साढ़े सात इंच पर निशान लगाएँगे और दो इंच का मार्जिन लेंगे और इस तरह से दोनों निशान को मिला देंगे। तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इस तरह से कटिंग कर लेते हैं। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर हमने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, प्लेट का निशान लगाएँगे। तो पहली वाली प्लेट हमारी एक इंच चौड़ी रहेगी और जो बाकी तीन प्लेटें हैं वो हमें आधा इंच चौड़ी रखनी है, ठीक है। तो इस तरह से निशान लगा लेते हैं और फिर यहाँ पर कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर दूसरे पल्ले को इसके ऊपर रखेंगे और दूसरे पल्ले पर भी हम प्लेट का निशान लगा लेते हैं।
तो हमने निशान भी लगा दिए हैं। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हमें इस तरह से अच्छे से बिछाना है। और यहाँ पर हमारी ब्लाउज की लंबाई बारह इंच है। आधा इंच का मार्जिन लेंगे ऊपर शोल्डर सिलने के लिए। तो जो हमारी किनारी है वहाँ से छोड़ के हम साढ़े बारह इंच पर निशान लगाएँगे और इस तरह से आगे वाले पल्ले को लेंगे, इसके ऊपर अच्छे से रखेंगे। जो हमारा आधा इंच का मार्जिन है उसको छोड़ के ही हम यहाँ पर पल्ले को रखेंगे और फिर सेम निशान लगाएँगे। आर्मोल की साइड हमें एक इंच की गुलाई रखनी है, ठीक है। आगे वाले पल्ले पर हमने आर्मोल की गुलाई आधा इंच रखी थी, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने आर्मोल की गुलाई एक इंच रखी है, ठीक है। और यहाँ पर हम पीछे वाले पल्ले को साइड से आधा इंच छोटा रखेंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, गले की लंबाई नापेंगे। तो गले की लंबाई हम यहाँ पर रखेंगे आठ इंच, तो आठ इंच पर हमें निशान लगाना है। इस तरह से गुलाई करेंगे। तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर प्लेट का निशान लगाएंगे। तो चौड़ाई हम रखेंगे पाँच इंच और लंबाई रखेंगे चार इंच। तो इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे। सेम इसी तरीके से दूसरा भी प्लेट का निशान लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमने प्लेट का निशान भी लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमने पट्टी कटिंग करी थी तो इसमें से हमें बाजू की कटिंग करनी है। यहाँ पर हमारी बाजू की लंबाई चार इंच है, आधा इंच का मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर हमारी जो किनारी है वहाँ से छोड़ के हम साढ़े चार इंच पर निशान लगाएंगे। और बाजू की मोरी हमारी नौ इंच है, तो नौ को आधा करेंगे तो यहाँ पर हमें साढ़े चार इंच पर निशान लगाना है। और यहाँ पर हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे। यहाँ से बाजू की गोलाई करेंगे। और बाजू की जो हमारी चौड़ाई है वो सात इंच है, तो सात इंच पर हमें निशान लगाना है। तो इस तरह से हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। साइड में हमें डेढ़ या दो इंच का मार्जिन छोड़ते हुए ही कटिंग करना है, ठीक है। और यहाँ पर हमें हल्की सी गहराई देनी है। ये वाला हिस्सा हमारा आगे की साइड रहेगा, तो यहाँ पर कट लगा देंगे। तो हमारी बाजू की कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, और ये भी पट्टी कटिंग करेंगे। डेढ़ या दो इंच चौड़ी हमें चार पट्टी कटिंग करनी है, ठीक है, क्योंकि दो पट्टी हम गले पर लगाएंगे और दो पट्टी से हमें डोरी बनानी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने चार पट्टी कटिंग करी है।
और ये हमने बटन वाली पट्टी कटिंग करी है। इसमें से हमें क्या करना है, एक पट्टी और निकाल लेनी है काज वाली पट्टी के लिए। तो इस तरह से हमने साइज तीस इंच बॉर्डर वाले ब्लाउज की कटिंग करना सिखाया है और इसकी सिलाई हम अगली वीडियो में दिखाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और मैं मिलती अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।